अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल कतर खबर यूट्यूब चैनल पे। तो साथियों, आज की वीडियो में कतर से सबसे पहले जो खबर आ रही है, मेट्रोलॉजिकल Department यानी कतर का जो मौसम विभाग है उनके तरफ से कुछ खबरें निकल कर आ रही हैं। Meteorology department warn of expected thundery rain, strong wind offshore. साथियों, कतर में भी बहुत सारे जगहों पे बारिश हो रही है और बहुत सारी जगहों पे बारिश पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है। तो कतर मेट्रोलॉजिकल Department की तरफ से कुछ अभी भी Warning दिया जा रहा है कि कुछ जगहों पे आपको थंडरी रेन हो सकता है और कुछ जगहों पे स्ट्रॉन्ग विंड यानी तेज़ हवाएं चल सकती है। तो आप जो भी लोग वहाँ पे कतर में रहते हो थोड़ा इससे सावधान रहिएगा, संभल के रहिएगा, क्योंकि इसके वजह से आपको प्रॉब्लम वगैरह ना हो। तो भाइयों, आप लोग जो भी प्रवासी मजदूर वहाँ पे रह रहे हो थोड़ा संभल के रहिएगा, क्योंकि बारिश बेवजह निकलने से क्या होगा कि कहीं भी जाके आप फंस सकते हो। अगली जो अपडेट आ रही है, Hamad medical corporation ambulance service earn fourth consecutive international accreditation. साथियों, पूरी दुनिया में एम्बुलेंस सर्विस जो होती है उसको देखा जाता है कि सबसे दुनिया में सबसे अच्छा, सबसे बेस्ट एम्बुलेंस सर्विस कौन देता है। तो हमद मेडिकल कॉरपोरेशन के तरफ से एम्बुलेंस सर्विस जो है हमेशा से अच्छा रहा है, जैसा कि आप लोग जानते हो। तो इस बार भी लगातार चौथे बार कंसेक्यूटिव इंटरनेशनल एक्रीडिटेशन का वहाँ पे अवार्ड कतर के एम्बुलेंस को वहाँ पे नवाजा गया, यानी सबसे अच्छा सर्विस देने के लिए सभी पेशेंटों को और वक्त पे हॉस्पिटल पहुँचाने के लिए एम्बुलेंस को दोस्तों वहाँ पे खिताब से नवाजा गया, जिस खिताब का नाम है कंसेक्यूटिव इंटरनेशनल एक्रीडिटेशन। अब साथियों, ये क्या होता है खैर मैं नहीं जानता हूँ, यदि आप लोग जानते हो तो मुझे कमेंट करके बताइएगा। अगली खबर दोस्तों आ रही साथियों, वीडियो में जिनके फोटो देख रहे हैं साथियों, इनको आप बखूबी अच्छे से पहचानते ही होंगे। इन साथियों, इनका जो नाम है शेख मोजा। साथियों बता दूं आपको, शेख मोजा के तरफ से एक वीडियो को शेयर किया गया है advocating for prisoner health awareness को लेकर। तो साथियों, इन्होंने हेल्थ अवेयरनेस को लेकर दोस्तों वीडियो को शेयर किया है, जिसके बाद सोशल मीडिया में काफ़ी ज़्यादा इनकी वीडियो जो है वो वायरल हो रही है।
तो अगली जो खबर आ रही है वो कतर से नहीं है, पर बहुत इंपॉर्टेंट खबर है इंडिया से, इसलिए मैं आपको बता दे रहा हूँ। साथ ही जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि इंडिया में कोरोना काल के टाइम में जो वैक्सीन दिया जा रहा था ये था कोविशील्ड, कोविशील्ड वैक्सीन, और कोविशील्ड वैक्सीन काफ़ी ज़्यादा भारी मात्रा में लोगों को दिया जा रहा था। तो खबर दोस्तों निकल कर ये आ रही है कि कोविशील्ड वैक्सीन से हो सकता है हार्ट अटैक, ब्रेन स्ट्रोक। दोस्तों बता दूं आपको, कोविशील्ड की जो कंपनी थी और उनके जो मालिक थे, कंपनी ने ब्रिटेन कोर्ट में ये कबूला है कि इसके साइड इफेक्ट की साइड इफेक्ट दोस्तों इससे हो सकता है। और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने बीजेपी को लगभग बावन पॉइंट पाँच करोड़ रुपए का इस पर चंदा भी दिया गया था, जिसके बाद कोविशील्ड को दोस्तों पूरी तरह से बीजेपी सरकार की तरफ से मंजूरी दी गई थी। अभी खबर निकल कर ये आ रही है कि इससे हार्ट अटैक और ब्रेन स्ट्रोक दोस्तों हो सकता है। ब्रिटेन के कोर्ट में इन्होंने कबूला भी है और इसके साइड इफेक्ट के बारे में दोस्तों बातें भी बताई गई हैं। तो बहुत सारे दोस्तों मौतें जो है इंडिया में हार्ट अटैक को लेकर हो रही है और ये तादाद जो है लगातार दो, दो सालों से बढ़ता जा रहा है। तो यदि आप भी कोविशील्ड वैक्सीन ली है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताइएगा, और यदि कोई आपको फीलिंग इस तरह से हो रहा है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताइएगा। तो इस वैक्सीन से लेने से क्या हो रहा है कि लोगों की खून जो है वो जम जा रही है, जमने की वजह से उसको हार्ट अटैक या फिर ब्रेन स्ट्रोक आने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो दोस्तों छोटी सी खबरें थी, अपडेट्स थी जो कि कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। मिलता हूँ साथ ही नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।